वन्दे मातरम् वन्दे मातरम् सुजलां सुफलां मलयज शीतलाम्।
यदि आप विद्यार्थी हो तो विद्यार्थी का सर्वप्रथम अर्थ आपको पता होना चाहिए कि विद्यार्थी होता कौन है। कहते हैं आज के समय में लोग अपने जीवन को ही भूलते चले जा रहे हैं। विद्यार्थी विद्या भूलते चले जा रहे हैं, शिक्षक पढ़ाना भूल गए हैं और माता पिता बच्चों पर ध्यान देना भूल गए हैं। तो चलिए, सबका कर्तव्य यहाँ पर मैं याद दिलाऊँगा। सब प्रथम मैं विद्यार्थियों का जो जीवन है उसके बारे में बताना चाहूँगा। आखिर विद्यार्थी कौन है, विद्यार्थी होता क्या है? किताब लेके उठा के बैठ के पढ़ लेना विद्यार्थी होता है? नहीं, किताब लेके तो एक वृद्ध व्यक्ति भी किताब पढ़ता है, तो इसका मतलब वो विद्यार्थी नहीं है। तो इसलिए ये वीडियो पूरा देखिए, आपको समझ में आएगा कि विद्यार्थी होते कौन हैं और विद्यार्थी के क्या गुण होते हैं। तो इस पे हम विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और हर बात आपके समक्ष रखेंगे। अगर आप पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर शिक्षा के साथ आपको जो है सही मार्गदर्शन भी दिखाना हमारा कर्तव्य है। ठीक है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए और शेयर तो आपको बनता है तो शेयर ज़रूर कीजिए। अगर मैं विद्यार्थी की बात करूँ तो विद्यार्थी वह व्यक्ति होता है जो कोई भी चीज़ सीख रहा होता है। यानी देखा जाए विद्यार्थी वो व्यक्ति होते हैं जो कोई भी सीख रहे होते हैं। तो उसमें कोई भी व्यक्ति हो सकता है, एक बालक भी हो सकता है, एक किशोर भी हो सकता है, एक युवा भी हो सकता है और एक वयस्क भी हो सकता है। कहते हैं जो व्यक्ति कुछ सीख रहा है, ये नहीं कि हम सिर्फ हम बड़ों से ही सीख ले सीख ले सकते हैं, छोटे से भी हम बहुत कुछ सीख सकती हैं। कहते हैं सब में कुछ ना कुछ गुण होता है। देखा जाए तो विद्यार्थी दो शब्दों से बना होता है, एक होता है विद्या, दूसरा होता है आर्थी।
और जिसका अगर हम वास्तविक शब्द देखें तो इसका अर्थ ये बनता है विद्या चाहने वाला, यानी जो ज्ञान की प्राप्ति करना चाहता हो। आज देखा जाए तो हर एक बच्चा जो है सिर्फ पास होना चाहता है, अगले क्लास में जाना चाहता है। शायद ही कोई बच्चा होगा जो ये कहता हो कि मुझे कुछ समझना है, कुछ जानना है, शायद ही कोई हो। क्योंकि देखा जाए तो सिर्फ कक्षा आगे बढ़ जाने से बच्चों में सही वास्तविक ज्ञान का प्रसार नहीं हो सकता है, जब तक हम जीवन के रहस्य को न समझें। कहते हैं सभी उम्र वाइज सभी बच्चों के लिए सिलेबस में उनके मुताबिक हर बात को रखी जाती है, जिससे बच्चे आसानी से समझ सके। लेकिन ऐसा नहीं होता है। बच्चों को जो समझना चाहिए वो बातें नहीं समझते हैं। जब परीक्षा का समय होता है तो थोड़ा मोड़ा रट्टाबाजी लगा लेते हैं, पढ़ लेते हैं, और नहीं होता है तो विद्यालय में जब पेपर देने जाते हैं तो वहाँ एक दूसरे से नकल कर लेती हैं। और आजकल के टीचर भी ऐसे ही हैं, जब बच्चों को पेपर पे ध्यान आकर्षित करने के समय होता है तो वो मोबाइल लेके कॉर्नर में बैठ जाते हैं, कहते हैं बच्चों आपस में करो, शोर मत करो, और बच्चे एक दूसरे से नकल कर लेते हैं, पास हो जाते हैं। तो ये विद्या का सही रूप नहीं है, ये विद्यार्थी का भी सही रूप नहीं है और न ही टीचर का सही रूप है। आज हमारे देश में शिक्षा का स्तर दिन प्रतिदिन गिरता चला जा रहा है, क्योंकि विद्यार्थी जो है अपने कुछ गुणों को भूल चुके हैं। विद्यार्थी किसी भी आयु वर्ग का हो सकता है, चाहे वो बालक हो, किशोर हो, युवा हो, वयस्क हो, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि वह कुछ सीख रहा रहा होना चाहिए, यानी कुछ सीख रहे होना चाहिए। ये नहीं कि सिर्फ आप विद्यार्थी हो, सीखना ही विद्यार्थी का परम धर्म है। और यही बात यहाँ पर जो है आज सारे विद्यार्थी भूल चुके हैं और स्वयं को विद्यार्थी कहते हैं, लेकिन विद्यार्थी के कोई गुण उनमें नज़र नहीं आता है। क्या आप में वो गुण है? क्या आप में वो पांच गुण हैं जिससे आप अपने आप को विद्यार्थी कह सकते हो? क्या आपको पता है वो पांच गुण कौन से हैं विद्यार्थी के जो आपके अंदर होना चाहिए? अगर नहीं पता है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि विद्यार्थी के कौन पांच गुण होना चाहिए और इससे आपके क्या फ़ायदे हो सकते हैं। संस्कृत में एक शब्द है काका चेष्टा बको ध्यान निंदा तबोच अल्पहारी गृह त्यागी विद्यार्थी पांच लक्षणम। यानी देखा जाए तो विद्यार्थी के पांच लक्षण यहाँ विद्वान होना चाहिए। अगर आप विद्यार्थी हो तो आपके अंदर ये पांच लक्षण होना चाहिए। अगर आपके पास ये पांच लक्षण नहीं है तो आप अपने आप को विद्यार्थी नहीं कह सकते। अगर हम प्रथम लक्षण की बात करें, कौवे की तरह चेष्टा, यानी कौवे की तरह चेष्टा। आपने कभी कौवा को देखा है? कोई चीज़ अगर नीचे रहता है, खाने वाले चीज़, तो बार बार उसमें कोशिश करता है, बार बार कोशिश करता है और उसको पा लेता है। जैसे कहावत है, कृत कृत अभ्यास से जन्मति हो सुजान, रस्सी आवत जात तो शिल्पे परत निशान। यानी बार बार चेष्टा करने से वो चीज़ें हमें बहुत ही आसानी से प्राप्त हो जाता है। आप लोग क्या करते हो, कोई पेपर एक बार अटैम्प्ट करते हो, असफल हो जाते हो, नकल नहीं होती है तो सोचते हो कि आपको कुछ आता ही नहीं है। और जो है बोरा बिस्तर बांध के जो है आराम से कोई जॉब या कोई ठेले पर काम पकड़ लेते हो, दुकान में काम पकड़ लेते हो और अपना जीवन चलाने लग जाते हो। लेकिन दोस्तों, इससे आपको वो कामयाबी नहीं मिलेगी जिसकी आप सपना देखे थे, जिसकी ख्वाब था आपका। क्योंकि बार बार कौवे की तरह चेष्टा हमें करना है, सबको अपने दृष्टि में आकर्षित करना है, त्वरित करना है, निरीक्षण करना है, अपनी क्षमता को बताना है कि हम बार बार कोशिश करेंगे तो कामयाबी ज़रूर मिलेगा। मैं भी कभी कभी हताश हो जाता हूँ, लेकिन सोचता हूँ कि हताश होने से जीवन की वो लक्ष्य प्राप्त नहीं होगा जो मैंने सपने देखे हैं। क्योंकि जो सपना देखता है वो हमेशा कोशिश करता है। इसलिए पहला लक्षण को हमेशा दिमाग में रखें कि कौवे की तरह चेष्टा, यानी बार बार उस चीज़ को प्रयत्न करे, बार बार कोशिश करे, जिससे एक समय आए कि वो आपके पास हो जाए, आपके पास वो चले जाए। दूसरी बात अगर हम बात करें, दूसरी जो रहेगा बगुले की तरह ध्यान। कहते हैं बगुला, आपने देखा ही होगा, पानी में एक टांग पे खड़ा रहता है, क्या वो तपस्या कर रहा होता है? नहीं, उसका ध्यान जो है बगुले की तरह ध्यान होना चाहिए। यानी उसका ध्यान अपनी पैर पे नहीं होती है, उसमें बढ़ रही मछली की तरफ होती है। अगर मान लीजिए बगुला अगर चलेगा तो मछली तो जनरल सी बात भाग जाएगी, इसलिए एक पैर पे वो खड़ा रहता है और बिल्कुल ही ध्यान मगन रहता है, और जैसे मछली देखता है उसको पकड़ के खा जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ, आपके अंदर ये लक्षण होना चाहिए कि आपका ध्यान बिल्कुल ही अपने पढ़ाई पे फोकस होना चाहिए, और जो भी शब्द आपको अच्छे नज़र आ रहे होते हैं उसको फटाफट कॉपी पे लिख लेना चाहिए। क्योंकि हम जानते हैं एक बात, जब एग्ज़ाम आएगा तो पूरा किताब लेके आप नहीं पलटिएगा, सिर्फ वही महत्वपूर्ण शब्दों को ध्यान में रख के आगे एग्ज़ाम लिखिएगा। तो इसलिए आपको जो बगुले की तरह ध्यान होना चाहिए।
कि आपका जो ध्यान है, कहीं से भी कुछ भी सुनते हो, उसमें से महत्वपूर्ण बात आप उसमें से नोट कीजिए। सिर्फ आप लोग एक कमेंट कर देते हो कि समझ तो कुछ नहीं आया, लेकिन जो समझाने का मकसद होता है टीचरों को, वो आप नहीं समझ पाती हो। आजकल आपको आकर्षण उन चीज़ों में अधिक होता है जो कहते हैं अश्लीलता से परोसी जाती है, उसमें ध्यान बहुत ज़्यादा आकर्षित होता है आपका। लेकिन जहाँ पर ज्ञान की बातें कही जाती है उस पर बिल्कुल भी आपका ध्यान नहीं होता है। और ये आप भी जानते हो और जो वीडियो देख रहे हैं उन सब बातें जानती हैं कि हमारी बातें जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है। तीसरी बात अगर हम ध्यान दें तो कुत्ते की तरह नींद। कहते हैं यहाँ पर जानवर भी बहुत कुछ हमें सिखाती हैं। कहते हैं जितना वफादार कुत्ता होता है उतना तो इंसान भी नहीं होते। तो हमें कुत्ते की तरह नींद होना चाहिए। आप सोचिएगा कि विद्यार्थी ये कैसा गुण है, लेकिन ऐसा होना चाहिए। आपने देखा होगा आपके गली मोहल्ले में कोई कुत्ता होता है, कहीं भी थोड़ा सा भी आवाज़ आता है फटाक से उठ जाता है। इसका अर्थ आप समझते हो क्या होना चाहिए हुआ कि जैसे ही आप सोए हुए हो और आप एक विद्यार्थी हो, कहीं से भी थोड़ा सा आवाज़ आया फटाक से उठ के बैठ जाओ, किताब लो और पढ़ने लग जाओ। क्योंकि नींद छोड़ोगे तभी कामयाबी आपको पीछे पड़ेगा। आप नींद नहीं छोड़ोगे तो कामयाबी कहाँ से पीछे पड़ेगा। तो कुत्ते की तरह नींद होना चाहिए, अल्प व्यवधान पर नींद छोड़कर उठ जाएँ। यानी अगर आप सोए हुए हो तो फटाक से उठ जाओ और उठ के पढ़ने लग जाओ। कहते हैं यही चीज़ें जो होती है हमें उस कामयाबी तक पहुंचाती है जिसके हमने सपने देख रखे होती हैं। लेकिन बहुत से बच्चे इन गुणों को त्याग दिए हैं। कहते हैं मोबाइल ने सब कुछ भुला दिया है लोगों को, लेकिन कहते हैं ना मोबाइल आपका अगर कमजोरी है तो वही आपका ताकत बन सकता है। आप सोचिएगा कैसे, जब मोबाइल से आप जाग सकते हो तो मोबाइल में किताबें भी होती है, उनको पढ़ पढ़ के आगे निकल सकते हो। अच्छी बातें हमेशा बोरिंग होती है, लेकिन यही बातें अगर आप साधु संतों से सुनोगे तो वहाँ पर तारीफ़ के पुल बटोरोगे। इसलिए जो भी बातें अच्छी होती है उसको नोट कर लेना परम धर्म होता है। अगर हम चौथी बात करें, चौथी विद्यार्थी के गुण की बात करें तो वो होता है अल्पहारी। अल्पहारी का मतलब होता है दोस्तों कम भोजन करने वाला। कहते हैं अल्पहारी का मतलब ये है, जैसे आपने के पास अगर तीन गुण हैं, कौवे की तरह चेष्टा, बगुले की तरह ध्यान, कुत्ते की तरह नींद, तो आपको अल्पहारी होना पड़ेगा।
मान लीजिए आप भर पेट खाना खा के सो गए हैं तो आपको खाना जो है आलस्य में चूर कर देगा और आप तीन गुणों में से एक गुण भी आपके अंदर नहीं रह पाएगा। और अल्पाहारी होने से मतलब होता है, कहते हैं ना कि मेरा पेट भारी हो गया, अब मुझसे काम नहीं किया जाता, तो वही बात आ जाती है। अगर आप कम भोजन करो, कम मात्रा में खाना खाओ, कहते हैं अगर आप पूरा पेट भर के खा लोगे ना, फिर भी आपको वो न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, समझे? कहते हैं एक साइंस यही कहता है कि अगर हमारे पेट में चार हिस्से करना चाहिए, एक हिस्सा में भोजन होना चाहिए, एक हिस्सा में पानी होना चाहिए, ठीक है, और एक हिस्सा को जो है हमें खाली छोड़ देना चाहिए, और एक हिस्से में जो है प्रोसेसिंग होगा। तो देखा जाए तो ये ज़रूरी है, लेकिन लोग क्या करते हैं, बहुत ही खाना ठूस लेते हैं, तो वो विद्यार्थी हो ही नहीं सकते, ना तो उनका नींद खुलेगा, ना उनको पढ़ने का मन करेगा, समझे? देखते हो अगर आप पार्टी से आते हो, बहुत से खाना खा लेते हो, तो जब बिस्तर पर पड़ते हो तो डायरेक्ट आप दिन में ही उठते हो। रीज़न यही होता है ना कि आपका शरीर बिल्कुल थक गया होता है, खाने की वजह से आप आलस्य महसूस करते हो। इसलिए जो विद्यार्थी हैं, जो अपना जीवन को उच्चम कोटि तक पहुंचाना चाहते हैं, उनको अल्पाहारी होना चाहिए, क्योंकि कम खाने से भी हमें उतना ही न्यूट्रिशन मिलता है जितना हम अधिक खाना खाते हैं। कुछ ये भी सोचते होंगे कि अधिक खाना खाने से अधिक न्यूट्रिशन मिलता है, तो शायद आपने साइंस की कोई रूल रेगुलेशन पढ़ा नहीं है। भोजन से हमें उतना ही कैलोरी मिलती है जितनी हमें बॉडी को चाहिए होता है, बाकी हमारा वेस्ट हो जाता है। आहार श्रृंखला तो आपने पढ़ा ही होगा, आहार श्रृंखला में इसी बात को दर्शाया जाता है कि अगले न्यूट्रिशन तक जो है टेन परसेंट कम होता जाता है, पढ़ा है ना आपने? तो ये बात आपको ध्यान होना चाहिए कि आपको अल्पाहारी होना चाहिए। तो ये तो चौथी बात थी जो महत्वपूर्ण है। पांचवी और महत्वपूर्ण बात कि एक विद्यार्थी का ये गुण होना चाहिए गृह त्यागी। गृह त्यागी का मतलब होता है अगर आप विद्यार्थी जीवन जी रहे हो और कहीं आपको जाना पड़ जाए तो ये नहीं कि आप मोह माया में पड़ के घर में ही रह जाओ, तो ऐसे में आपको कामयाबी की वो लक्षण नहीं मिलेंगे। यानी अपने घर और माता पिता का अधिक मोह नहीं रखना चाहिए, क्योंकि हम विद्यार्थी हैं, हमें अपने जीवन को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए हमें आगे जाना पड़ेगा, और हम आगे जब तक जाएंगे नहीं तब तक हम अच्छा बनेंगे नहीं, और अच्छा नहीं बनेंगे तो हम माँ बाप को नहीं देख पाएंगे। क्योंकि माँ बाप का भी यही इच्छा होता है कि बच्चे आगे जाएं और अपने आप को उस मुकाम तक पहुंचाएं जिससे माता पिता का नाम रोशन होता है। लेकिन जब बच्चे नाम रोशन कर लेते तो माँ बाप को भूल जाते, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। गृह त्यागी बनो, लेकिन अच्छे कर्म के लिए।
कहते हैं मोह माया का छुटकारा पाओ, लेकिन अपना जीवन संवारने के लिए। ये नहीं कि मोह माया त्याग देने का मतलब ये नहीं रह जाता है कि आप लोग अपनी दुनिया में खो जाओ, ऐसा नहीं होता है। हमें कहते हैं ना, इन पांच गुणों को साथ में रह के अपने जीवन को जो है निर्वाह करना चाहिए। और जिन बच्चों में ये पांच गुण हैं उनको कामयाबी सदैव कदम चूमेगी और वो हमेशा वो उस लक्ष्य तक पहुंच जाएंगे जिस लक्ष्य के उन्होंने सपना देखा है। और ऐसा हर एक विद्यार्थी को होना चाहिए। और मुझे विश्वास है कि ये वीडियो देखने के बाद आप ज़रूर इन पांच लक्षणों को जो है अपने अंदर सिम्टम को बनाओगे, करोगे, अभ्यास करोगे, जिससे आप भी बन सको वो विद्यार्थी जो हमारे देश में आज खो गए हैं। मेरा इस वीडियो बनाने का एक ही मकसद है, आपका जो है विद्यार्थी जीवन को दर्शाना है। और मैं दर्शाने में तभी कामयाब होऊंगा जब ये वीडियो हर एक बच्चे तक पहुंचेगा, हर एक माता-पिता तक पहुंचेगा, हर एक व्यक्ति तक पहुंचेगा। तो इस कोशिश में आप भी लगिए और मैं भी लगता हूं। हम अगले वीडियो मिलेंगे कुछ नए टॉपिक के साथ।
वन्दे मातरम्। शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितया।